जय माता दी, welcome to my channel friends. आज मैं आपको शनि प्रदोष त्रयोदशी व्रत की विधि बताऊंगी, पूजा करके दिखाऊंगी, पौराणिक कथा सुनाऊंगी। वीडियो पूरी देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि कुछ भी विधि छूट जाती है तो फिर परेशान होते हैं आप लोग कि हम पूजा कैसे करें। प्रदोष व्रत एक लोकप्रिय हिंदू व्रत है जो भगवान शिव और देवी पार्वती को समर्पित है। यह उपवास कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष के तेरहवें दिन को मनाया जाता है। शनि प्रदोष व्रत रखने से शनि संबंधी दोषों से भगवान शिव दिलाते हैं छुटकारा। जाने अनजाने में जो भी हमसे किए गए अपराध होते हैं उनसे मुक्ति मिलती है। और इसके मैं आपको कुछ उपाय बताती हूँ। अगर प्रदोष व्रत आप शनिवार का प्रदोष व्रत रखते हैं और आपके पास ऊपर शनि की ढैया या साढ़े साती चल रही है, तो इस दिन आप स्टील की कटोरी में एक सरसों का तेल डालकर अपना चेहरा देखकर दान कर देते हैं या काली गाय को, काले कुत्ते को मीठी रोटी खिलाते हैं, तो आपको शनि की ढैया साढ़े साती से मुक्ति मिलती है और आपकी जो राशि में राहु केतु ग्रह हैं वो भी मुक्ति, उनसे भी मुक्ति आप पा सकते हैं। तो पितृदोष से भी आपको मुक्ति मिलती है अगर आप शनि प्रदोष व्रत करते हैं। प्रदोष व्रत की पूजा प्रदोष काल में ही करनी चाहिए, यानी कि सूर्यास्त बाद के, के बाद ये पूजा की जाती है। आप मॉर्निंग में स्नान करने के बाद सूर्य भगवान को तांबे के लोटे में मीठा जैसे शक्कर या गुड़ डालकर जल दे दीजिए और गायत्री मंत्र का जाप कर लीजिए तीन बार। उसके बाद आपको दैनिक पूजा जैसे आप रोज करते हैं वैसे ही पूजा करनी है। आप शाम को प्रदोष काल में मंदिर में जाकर या घर में पंचोपचार भगवान को स्नान कराएं और उसके बाद आप भगवान की कथा सुनें और आरती करें। आप ओम नमः शिवाय के 108 रुद्राक्ष की माला से जाप भी कर सकते हैं, शिव चालीसा पढ़ सकते हैं, शनि स्तोत्र पढ़ सकते हैं, शनि चालीसा पढ़ सकते हैं। तो जब त्रयोदशी तिथि आती है, शनिवार की पड़ती है, तो उसी दिन शनि प्रदोष व्रत रखा जाता है। ये हर महीने में नहीं आता, ये कभी-कभी शनि प्रदोष साल में दो चार भी आ जाते हैं और कभी एक बार भी नहीं आता है। तो शनि प्रदोष व्रत करने से भगवान शिव के साथ-साथ शनि देव भी प्रसन्न होते हैं और हमारे सभी कष्ट दूर करते हैं, राहु केतु ग्रहों जैसे मुक्ति देते हैं हमें। और उसके बाद में हम अपने जितने भी हमारे अपराध हैं, गलतियां हैं, पाप हमसे हुए हैं, उनसे भी हमें मुक्ति देते हैं। हमें उस दिन शनि से जुड़ी हुई वस्तुओं का दान कर देना चाहिए, जैसे काले उड़द होते हैं, जैसे काला तिल होता है, कोई भी मीठी चीज़ बनाकर आप गरीब लोगों को खिला सकते हैं। तो भगवान की पूजा की जो सामग्री होती है वो वही है जो हम सोमवार के व्रत में लेते हैं, प्रदोष के व्रत में भी वही पूजा होती है। पंचामृत होता है, दूध, दही, घी, शहद, गंगाजल। इससे पंचामृत से भगवान को स्नान कराएं, भगवान को सफ़ेद चंदन, पीला चंदन लगाएं, भगवान को आप बेलपत्री चढ़ाएं, आक धतूरा चढ़ाएं, भांग चढ़ाएं, भगवान को आप जनेऊ चढ़ाएं जिसे यज्ञोपवीत कहते हैं। आप बेल फल मिल जाता है अगर तो वो भी चढ़ा सकते हैं। भगवान को सफ़ेद पुष्प चढ़ाएंगे, काले तिल चढ़ाएंगे भगवान को, हम काली उड़द भी चढ़ा सकते हैं। और भगवान को हम शुद्ध देसी घी का दिया जलाएंगे, कपूर से आरती करेंगे, फूलों की माला चढ़ाएं, सफ़ेद फूलों की माला चढ़ा सकते हैं, नहीं तो जो आपको मिल जाती है आप वो भी चढ़ाएं, जाकर भी कर सकते हैं। आप पाँच आठ घी के दिए जला सकते हैं। शनि प्रदोष व्रत में शुद्ध देसी घी के आप घी दिए भगवान शिव के समक्ष जलाएंगे और सरसों के तेल का दिया आप शनि भगवान शनिदेव महाराज के सामने जलाएंगे। कभी भी शनिदेव महाराज के बिल्कुल मुख के सामने खड़े होकर पूजा नहीं करनी चाहिए, साइड में करनी चाहिए। शिवजी भगवान की भी जो जलहरी होती है सामने, जहाँ से जल निकलता है, वहाँ खड़े होकर कभी ना दीपक जलाना चाहिए, ना पूजा करनी चाहिए। हमेशा साइड में जिधर त्रिपुंड होता है उधर की तरफ से आप बैठ करके भगवान की पूजा कर सकते हैं, दिया जला सकते हैं। आप जब भगवान को बेलपत्र चढ़ाएं तो ओम नमः शिवाय बोलते रहें। आप ग्यारह, इक्कीस, एक सौ एक, एक सौ आठ भगवान को बेलपत्र भी चढ़ा सकते हैं। धतूरा का फल भगवान को, भांग, ये सब बहुत प्रिय है, तो आप ये भी चढ़ाएं और कुछ प्रसाद बना के ले जाएं। प्रदोष व्रत जो होता है, त्रयोदशी व्रत, उसमें दूध की, चावल की खीर जो होती है वो भगवान को चढ़ाई जाती है। तो हमेशा प्रदोष व्रत में भगवान को खीर का प्रसाद, खीर का भोग जरूर लगाएं। अगर आप हवन करते हैं तो उसमें खीर की आहुति लगाएं, पाँच लगाएं, ग्यारह लगाएं, जितनी मर्जी भी आप लगा सकते हैं, लेकिन आपको खीर की आहुति ही लगानी है। आप अग्नि पर, मतलब एक उपला जो होता है, कंडा होता है, उस पर एक छोटे से पे आप उसको जला, गैस पर गर्म कर लीजिए, उसमें घी डालिए, जब उसमें अग्नि प्रज्वलित हो जाएगी तब आप उसमें पाँच या ग्यारह खीर की आहुति लगा दीजिए। भगवान भोलेनाथ बहुत प्रसन्न होते हैं और मन वांछित फल देते हैं। माँ गौरी को आप श्रृंगार चढ़ा सकते हैं, नंदी जी को और गणेश भगवान को आप दुर्वा घास चढ़ाएं, हरा मूंग चढ़ाएं। तो इस तरह से शनि प्रदोष व्रत की आप पूजा करें। उसके बाद आप शनि चालीसा पढ़ सकते हैं, नहीं तो आपको मैं पौराणिक कथा सुनाऊंगी, आप वो कथा सुनें और भगवान का प्रसाद आप वहाँ जो भी गरीब लोग मंदिर में बैठे होते हैं आप उनको, नहीं तो आपको गाय मिल जाती हो, कुछ पकवान ज़रूर खिलाएं। घर से पूड़ी बनाकर ले जाएं, आप मार्केट से समोसा खरीद कर खिला सकते हैं, पकौड़ी खरीद कर खिला सकते हैं। यानी कि शनि प्रदोष व्रत जब होता है तो कुछ पकवान गरीब लोगों को या गाय को अवश्य खिलाएं। भगवान की आरती करें संध्या के समय, जो संध्या काल होता है, दोनों पक्ष मिले होते हैं ना, रात्रि रहने में जब कुछ मिनट बाकी रह जाते हैं, यानी कि सूर्यास्त से 45 मिनट पहले और 45 मिनट बाद का जो समय होता है वह प्रदोष का समय होता है, प्रदोष काल होता है। आप घर में भी इस तरह से शिवलिंग बनाकर थाली में रखकर उनका अभिषेक कर सकते हैं। फिर उस मिट्टी को, उस जल को आप अपने गमलों में, आप अपने पार्क में डाल सकते हैं। कुछ लोग पूछते हैं कि हम जब घर में शिवलिंग बनाते हैं बर्फ़ से या मिट्टी से, तो उसका फिर हम कैसे विसर्जन करें? भगवान का विसर्जन नहीं होता है। आप उसको जल में इस तरह से जब चढ़ाएंगे जल उनके ऊपर, तो वो मिट्टी में घुल जाएंगे, तो आप उनको किसी भी उसमें गमले में डाल सकते हैं। और भगवान को सफ़ेद फूल ज़रूर चढ़ाएं, अगर नहीं मिलते हैं तो आप लाल भी चढ़ा सकते हैं, लेकिन सफ़ेद पुष्प भगवान को बहुत प्रिय हैं। भगवान मनचाहा वरदान देते हैं। शीघ्र विवाह की जो जिन लोगों की शादी में परेशानी आ रही है उनको मतलब शादी दाम्पत्य जीवन भी सुखी मिलता है और शादी में भी परेशानी नहीं आती है। इस दिन आप गंगा जल से स्नान, जब आप स्नान करें तब आप भी एक बूंद गंगा जल पानी में डाल लें, दो काले तिल डाल लें और भगवान को भी गंगा जल से ही स्नान कराना चाहिए। बेलपत्र, गंध, चावल, फूल, धूप, दीप, नैवेद्य, फल, पान, सुपारी, लौंग, इलायची, ये सब भगवान को अर्पित करना चाहिए। भगवान बहुत प्रसन्न होते हैं। सायंकाल में शिव जी इसी तरह से पूजा करें और सुबह भी करें और शाम भी करें तो बहुत ही अच्छी बात है, वरना शाम को प्रदोष काल के वक्त तो ज़रूर ही पूजा इस तरह से करनी चाहिए। आप सोलह सामग्री भगवान को जरूर चढ़ाएं। पूजा की जो भी सामग्री होती है उनमें सोलह चढ़ाएंगे तो आपको मनवांछित फल की प्राप्ति होगी। नहीं मिले तो आप परेशान मत होइए, जो भी आपको मिलता है भगवान भोलेनाथ तो एक लोटा जल से भी बहुत प्रसन्न हो जाते हैं और मनवांछित फल देते हैं। इसके ऊपर भी एक छोटी सी कथा है, मैं आपको फिर कभी सुनाऊंगी, वो बहुत ही अच्छी है, आपका मन खुश हो जाएगा। तो उसके बाद जब आप ये सब चढ़ाते हैं भगवान को, आप बतासे चढ़ाएं। सफ़ेद चीज़ों में अगर आप कोई नैवेद्य नहीं बना पाते हैं तो आप भगवान को चिनौरी आती हैं, जो मीठी खीर आती हैं या बतासे आते हैं, आप वो भी भगवान को प्रसन्न करने के लिए समर्पित कर सकते हैं। तो अब मैं आपको सुनाती हूँ शनि त्रयोदशी प्रदोष व्रत की कथा। पुरातन कथा है कि एक निर्धन ब्राह्मण की स्त्री दरिद्रता से दुखी हो शांडिल्य ऋषि के पास जाकर बोली, हे महामुने, मैं अत्यंत दुखी हूँ, दुख निवारण का उपाय बतलाइए। मेरे दोनों पुत्र आपकी शरण में हैं। मेरे ज्येष्ठ पुत्र का नाम धर्म, जो कि राजपुत्र है, और लघु का नाम शुचिव्रत है। हम दरिद्री हैं, आप ही हमारा उद्धार कर सकते हैं। इतनी बात सुन ऋषि ने शिव प्रदोष व्रत करने के लिए कहा। तीनों प्राणी प्रदोष व्रत करने लगे। कुछ समय पश्चात प्रदोष व्रत आया। तीनों ने व्रत का संकल्प लिया और छोटा लड़का जिसका नाम शुचिव्रत था एक तालाब पर स्नान करने को गया तो उसे मार्ग में एक स्वर्ण कलश धन से भरपूर मिला। उसको लेकर वह घर आया। प्रसन्न हो माता से कहा कि माँ, यह धन मार्ग में प्राप्त हुआ है। माता ने धन देखकर शिव महिमा का वर्णन किया। राजपुत्र को अपने पास बुलाकर बोली, देखो पुत्र, यह धन हमें शिव जी की कृपा से प्राप्त हुआ है, अतः प्रसाद के रूप में दोनों पुत्र आधा आधा बांट लो। माता का वचन सुन राजपुत्र ने शिव पार्वती का ध्यान किया और बोला, पूज्य, यह धन आपके पुत्र का ही है, मैं इसका अधिकारी नहीं हूँ। मुझे शंकर भगवान और माता पार्वती जब देंगे तब। इतना कहकर वह राजपुत्र भगवान शंकर जी की पूजा में लग गया। एक दिन दोनों भाइयों का प्रदेश भ्रमण का विचार हुआ। वहाँ अनेक गंधर्व कन्याओं को क्रीड़ा करते हुए देख उन्हें देख शुचिव्रत ने कहा, भैया, अब हमें इससे आगे नहीं जाना चाहिए। इतना कहकर शुचिव्रत उसी स्थान पर बैठ गया, परंतु राजपुत्र अकेला ही स्त्रियों के बीच में जा पहुंचा। वहां एक स्त्री अति सुंदर राजकुमार को देख मोहित हो गई और राजपुत्र के पास पहुंचकर अपनी सखियों से कहने लगी, हे सखियों, इस वन के समीप में जो दूसरा वन है वहाँ तुम जाकर देखो, भांति भांति के पुष्प खिले हैं, बड़ा सुहावना समय है, उसको शोभा देखकर आओ आप, मैं यहाँ बैठी हूँ, मेरे पैर में बहुत पीड़ा है। ये सुन सभी सखियाँ दूसरे वन में चली गईं। वह सुंदर राजकुमार की ओर देखती रही। इधर राजकुमार भी कामुक दृष्टि से निहारने लगा। युवती बोली, आप कहाँ रहते हैं, वन में कैसे पधारे, किस राजा के पुत्र हैं, क्या नाम है? राजकुमार बोला, मैं विदर्भ नरेश का पुत्र हूँ।
आप अपना परिचय दें। युवती बोली, मैं विद्रविक नामक गंधर्व की पुत्री हूँ, मेरा नाम अंशुमति है। मैंने अपने मन स्थिति को जान लिया है कि आप मुझ पर मोहित हैं। विधाता ने हमारा तुम्हारा संयोग मिलाया है। युवती ने मोतियों का हार राजकुमार के गले में डाल दिया। राजकुमार हार स्वीकार करते हुए बोला कि हे भद्रे, मैंने आपका प्रेमोप उपहार स्वीकार कर लिया है, परंतु मैं निर्धन हूँ। राजकुमार ने इन वचनों को सुनकर राजकुमार के गंधर्व कन्या बोली कि मैं जैसा कह चुकी हूँ वैसा ही करूँगी, आप अप, अपने घर जाएं। इतना कहकर गंधर्व कन्या सखियों में जा मिली। घर पहुंचकर राजकुमार ने शुचिव्रत को सारा वृत्तांत कह सुनाया। जब तीसरा दिन आया, वह राजपुत्र शुचिव्रत को लेकर उसी वन में जा पहुंचा। वही गंधर्व राज अपनी कन्या को लेकर आ पहुंचा। इन दोनों राजकुमारों को देख आसन दे कहा कि मैं कैलाश पर गया था, वहां शंकर जी ने मुझसे कहा कि धर्मगुप्त नाम का राजपुत्र है जो इस समय राजविहीन निर्धन मेरा परम भक्त है। हे गंधर्व राज, तुम उसकी सहायता करो। मैं महादेव जी की आज्ञा से इस कन्या को आपके पास लाया हूँ, आप इसका निर्वाह करें, मैं आपकी सहायता कर राजगद्दी पर बिठा दूंगा। इस प्रकार गंधर्व राज ने कन्या का विधिवत विवाह कर दिया। विशेष धन और सुंदर गंधर्व कन्या को पाकर राजपुत्र अति प्रसन्न हुआ। भगवान की कृपा से अपने शत्रुओं का दमन करके राज्य सुख भोगने लगा। इस तरह से भगवान शंकर ने बुढ़िया के दोनों पुत्रों को सुखी कर दिया। बोलिए उमापत शंकर भगवान की जय। शंकर भगवान के व्रत रखने से सभी मनवांछित फल की प्राप्ति होती है। कथा सुनने के बाद आरती करनी चाहिए, भगवान को भोग लगाना चाहिए। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बोलिए उमापति शंकर भगवान की जय।